आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो बहुत ही कुरकुरे और चटपटे होते हैं। जैसे हम मार्केट से स्नैक्स लाते हैं, फ्रोजन स्नैक्स बिल्कुल वैसे ही होते हैं ये, और ये बहुत ही टेस्टी होते हैं। इसे हम बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से मात्र 15 से 20 मिनट में बनाएँगे और साथ में परोसेंगे बिल्कुल कैफ़े स्टाइल स्मूथ और क्रीमी Cheese Sauce. मार्केट से जो हम फ्रोजन स्नैक्स लाते हैं ये बिल्कुल वैसे ही बनते हैं और आप भी इसे आसानी से बना के महीने भर तक फ्रीजर में रख के खा सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे kitchen में। तो ये जो आज की रेसिपी है इसको बनाने के लिए हमें बहुत सारी सामग्री की ज़रूरत नहीं है। मैंने यहाँ पे थोड़े से अदरक, हरी मिर्च, प्याज और हरा धनिया को बारीक बारीक चॉप कर लिया है। अब गैस पे एक पैन रखेंगे। इसमें मैंने एक बड़े चम्मच तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। एक टीस्पून हम इसमें जीरा डालेंगे और हमने जो अदरक और हरी मिर्च को बारीक बारीक चॉप करके रखा था उसे भी इसके अंदर डाल देना है। थोड़ा सा चलाते हुए हमें इसे भून लेना है। आप अदरक और हरी मिर्च को बारीक बारीक चॉप करने के जगह पे इसका पेस्ट भी डाल सकते हैं। साथ में डालेंगे एक बड़े साइज़ के प्याज को। तो यहाँ पे प्याज को हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। प्याज को हम हल्का सा चलाते हुए थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाने तक भून लेंगे। तो एक से दो मिनट तक प्याज को भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे एक कप पानी और यहाँ पे मैंने आधा टीस्पून नमक डाला है। एक टीस्पून हम इसमें चिली फ्लेक्स डालेंगे और आधा टीस्पून हम इसमें जीरे का पाउडर डालेंगे। बहुत ही कम और सिंपल मैंने इसमें मसाले डाले हैं। अच्छे से मिला लेंगे और इसको हम थोड़ी देर छोड़ देंगे ताकि पानी में उबाल आने लगे। तो ये जो स्नैक्स है हम ये चावल के आटे से बना रहे हैं। तो मैंने यहाँ पे मार्केट में जो रेडीमेड चावल का आटा मिलता है उसका इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो चावल का आटा घर पे भी बना सकते हैं। तो चावल लेके मिक्सी जार में डालिए और इसका आटा रेडी कर लीजिए। बस ध्यान देना है कि आटा एकदम बारीक हमें चाहिए और जैसे ही पानी में उबाल आने लगेगा हम इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे। अब हमें चावल के आटे को थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड करना है। गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे और अभी आपको शुरू में ऐसा लगेगा कि जैसे पानी कम लग रहा है इसमें, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। आप अच्छे से इसको मिलाते रहिएगा और चावल का आटा है ना, हमें थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है। जैसे जैसे इसको हम मिक्स करेंगे ना, अच्छे से ये मिक्स हो जाएगा। इसमें बिल्कुल भी अलग से हमें पानी वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और यहाँ पे गैस का फ्लेम हमें लो ही रखना है। तो तीन चार मिनट तक आप इसको ऐसे दबा दबा के मिलाएंगे ना तो अच्छे से ये मिक्स हो जाता है। अगर आप इसमें अलग से पानी ऐड करेंगे तो ये जो हमारा जो इसका डो बन के तैयार होगा बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। तो अलग से हमें पानी नहीं ऐड करना है। तीन चार मिनट तक मिलाने के बाद मैंने इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया फिर से ऐड किया है।
अब हम इस गैस को बंद कर देंगे और इसे थोड़ी देर के लिए हमें ढक के ऐसे ही छोड़ देंगे। इसके अंदर जो भाप बनेगा ना, उससे ये आटा अच्छे से सेट हो जाता है। तो चार पाँच मिनट के लिए ढक के मैंने इसे छोड़ दिया है ताकि ये जो आटा है अच्छे से सेट हो जाए। बस चार पाँच मिनट हो जाएगा तब हम इसे किसी भी एक मिक्सिंग बाउल में निकाल लेंगे। तो इसे निकाल के थोड़ा सा हमें ठंडा कर लेना है ताकि हमारे हाथ ना जले। उसके बाद हाथों से इसे अच्छे से हम मिला लेंगे। तो इसका ना एकदम बढ़िया सा स्मूथ सा डो बन के तैयार हो जाता है। और जैसे ही अच्छे से ये मिक्स हो जाए तब हम इसमें डालेंगे उबले हुए आलू। तो यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए आलूओं को इसमें ग्रेट करके डाला है। अच्छे से ग्रेट करके डालेंगे, आलू का कोई बड़ा टुकड़ा इसमें नहीं होना चाहिए। अगर आप इसमें कुछ और सब्जियाँ ऐड करना चाहते हैं तो जब हमने प्याज भूना था उसी समय आप इसमें बारीक कटा हुआ गाजर और शिमला मिर्च डाल के प्याज के साथ भून लीजिएगा। फिर इसमें आप चाहें तो अपनी पसंद की कोई भी सब्जी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आलू को डाल के अच्छे से मैंने इसे मिला लिया है। अगर ये हाथों में चिपके ना तो आप थोड़ा सा हथेली में तेल लगा लीजिएगा। अच्छे से इसको हमें मिला लेना है। तो ये हमारा स्नैक्स बनाने के लिए जो डो है बनके एकदम रेडी हो गया है। अब हम इसको शेप देंगे। तो शेप आप अपनी पसंद के हिसाब से दे सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको तीन चार शेप बताऊंगी, आप अपनी पसंद से कोई सा भी शेप में इसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले थोड़ा सा हिस्सा लेंगे और इसे हथेली के बीच में रोल करेंगे और इसको हल्का सा दबा देंगे। जैसे मार्केट से हम नगेट्स लाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही ये शेप है। या फिर आप चाहें तो इसे कटलेट का भी शेप दे सकते हैं। तो इसके लिए थोड़ा सा हिस्सा हथेली में लेंगे और थोड़ा सा उंगलियों की मदद से इसे हमें शेप दे देना है। तो ये डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा लगता है। या फिर आप मेरे तरीके से ये तीसरा वाला शेप भी बना सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा यूनिक शेप है और देखने में काफ़ी आसान है, फटाफट से बन जाता है। इसके लिए सबसे पहले इसे गोल करेंगे, हल्का सा चिपटा करेंगे और पेन या फिर उंगलियों की मदद से इसके बीच में हमें एक छेद कर देना है। तो जैसे डोनट होता है बिल्कुल वैसा ही शेप मैंने इसे दिया है। ये देखने में काफ़ी यूनिक है और काफ़ी खूबसूरत लगता है। तो इस तरीके से बना के आप इसे किसी भी एयर टाइट डब्बे में बंद करके फ्रिज में तो ये तीन चार दिन तक ख़राब नहीं होता है। बाकी अगर आप इसे एक महीने तक स्टोर करना चाहते हैं तो आप इसे फ्रीजर में रख सकते हैं। और अब मैंने यहाँ पे लिया है एक कप कॉर्नफ्लेक्स, जो नॉर्मल हम रोज़ नाश्ते में यूज़ करते हैं। इसे मिक्सी जार में डालेंगे और इसे एकदम बारीक पीस लेना है। और ये जो हमने यहाँ पे तैयार किया था नाश्ता, इसे हमें अच्छे से इस पर कोट कर लेना है। ये काफ़ी अच्छे से गीला है तो अलग से आपको मैदा या कॉर्नफ्लोर का घोल बना के उसमें डीप करने की ज़रूरत नहीं है। डायरेक्ट आप इसको इससे कोट कर सकते हैं। और अब चलिए इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए तेल को हमें यहाँ पे अच्छे से मीडियम फ्लेम में गरम कर लेना है। इस नाश्ते को ना हमें मीडियम फ्लेम में ही फ्राई करना है। अगर आप इसे बहुत ही कम आंच पे फ्राई करेंगे ना तो बहुत ज़्यादा ये तेल पी लेते हैं, बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाते हैं। तो इसे हमें मीडियम फ्लेम में फ्राई करना है।
और अगर आप इसे बहुत ज़्यादा तेज़ आंच पे फ्राई करेंगे तो इनका जो कलर है काफ़ी ज़्यादा डार्क हो जाएगा। तो इसे मीडियम फ्लेम में ही फ्राई करिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं इस तरीके से। और इस तरीके से आपको एक बैच को फ्राई करने में तीन से चार मिनट लगेगा। बहुत ही अच्छे से इस तरीके से क्रिस्पी हो जाते हैं। और जो हमने इस पर कोटिंग लगाया है ना कॉर्नफ्लेक्स का, वो भी बिल्कुल भी तेल के अंदर खुलते नहीं है। तो आप देखिए कितना अच्छा सा इस पर कलर आ गया है। तो बस इसे हमें तेल से छान लेना है। बहुत ही फटाफट से बन जाता है। ये रेसिपी देखने में जितना आसान है, खाने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो वैसे तो आप इसे किसी भी चटनी या सॉस के साथ परोस सकते हैं, पर आज हम इसके साथ परोसने के लिए एक Cheese Sauce बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने एक पैन में एक बड़ा चम्मच मक्खन डाला है। मक्खन के साथ ही हमें इसमें एक चम्मच मैदा भी डाल देना है। इसे एक से दो मिनट तक हमें चलाते हुए भून लेना है ताकि जो मैदा है इसका कच्चापन निकल जाए। तो दो मिनट तक भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे आधा कप दूध और दो टीस्पून मैंने इसमें इसके साथ मिल्क पाउडर भी डाला है और इसे अच्छे से हमें चला लेना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो Cheese Sauce बनाना है तो हम इसमें डाल देंगे एक चीज़ का क्यूब। आप इसके जगह पे चीज़ स्लाइस भी डाल सकते हैं और अच्छे से इसे मतलब तब तक पकाएंगे जब तक ये थोड़ा गाढ़ा ना हो जाए और इसका थोड़ा सा कच्चापन ना निकल जाए। तो बस दो से तीन मिनट लगेगा, अच्छे से ये दो तीन मिनट में गाढ़ा भी हो जाता है और अच्छे से कुक भी हो जाता है। तो यहाँ पे अगर ये आपको बहुत ज़्यादा गाढ़ा लगे तो आप इसमें थोड़ा सा दूध या फिर पानी ऐड कर सकते हैं। तो ये फटाफट से हमारा Cheese Sauce बन के तैयार हो गया है। लास्ट में थोड़ा सा एक पिंच से भी कम मैंने इसमें नमक डाला है और थोड़ा सा हम इसमें चिली फ्लेक्स डाल देंगे। तो ये जो Cheese Sauce है ना, बहुत ही टेस्टी और क्रीमी बनता है, स्पेशली बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे Cheese Sauce के साथ ही परोसा है। वैसे ही आप इसे चटनी या सॉस किसी के साथ परोस सकते हैं। बाहर से बहुत ही क्रिस्पी बनता है। तो आप भी सिर्फ एक कप चावल के आटे और उबले हुए आलू के साथ बिल्कुल मार्केट जैसा स्नैक्स घर पे बना सकते हैं और जो भी इसको खाएगा ना, आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेगा। स्पेशली बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आता है। तो आप इसे कब ट्राई कर रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, फैमिली और दोस्तों में इसे शेयर ज़रूर करें और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्ते।